तो आज हम लोग देखेंगे कि हमारी क्या बेस्ट एग्जामिनेशन स्ट्रेटजी होनी चाहिए, क्योंकि आप लोग mostly first year second year के स्टूडेंट हैं तो क्या है कि हम लोग को प्रेशर होता है कि बीटेक में हम लोगों को seventy five to eighty percent minimum अपना बैलेंस करके चलना होता है, ठीक है। सो क्या कि एग्जामिनेशन स्ट्रेटजी में हमारा बेसिकली आज फोकस करेंगे कि कम से कम पढ़ाई में कुछ बैक बेंचर्स होते हैं या जो प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग करते हैं, ठीक है, उनको क्या टाइम नहीं मिल पाता है कि वो अपनी अकेडमिक्स पर सही से फोकस कर सकें। सो जो अकेडमिक्स पे फोकस नहीं कर पाते हैं या प्रॉपर स्ट्रेटजी नहीं अपनाते हैं तो वो अपना सेवेंटी फाइव परसेंट का जो आपका क्राइटेरिया होता है उसको मेंटेन करने में ना काफ़ी प्रॉब्लम होती है, ठीक है। सो क्या है कि मैं भी एक मिडल बेंचर हूँ, ठीक है, ना फ्रंट में आता हूँ ना बैक में आता हूँ, बट क्या है कि मैं फिर भी अपना seventy five to eighty percent अपना मेंटेन करके अभी तक चल रहा हूँ। सो मेरी कुछ एग्जामिनेशन स्ट्रेटजी है, मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ आप लोग के साथ, ठीक है। सो मैं क्या करता हूँ कि जब भी मुझे एग्ज़ाम पेपर मिलता है, ठीक, मैंने बस पेपर में रोल नंबर डालना है, नौ बजे साढ़े नाइन थर्टी से आपका एग्ज़ाम स्टार्ट होता है। सो क्या है कि नाइन थर्टी तक किसी भी कंडीशन में हॉल के अंदर होना है। देन उसके बाद अपना जो कॉपी में है उसको फिल कर लिया सारी इन्फॉर्मेशन। देन उसके बाद आपको क्या करना है कि जैसे ही क्वेश्चन पेपर मिले बस वहीं से आपको पेपर को फोल्ड करना है from the section B. Section A होगा, बी होगा, सी होगा, ठीक है। तो क्या कि सेक्शन ए को आपको पढ़ना भी नहीं है, ना सेक्शन सी को, बस जो पेपर आपको मिलेगा उसको आपको सेक्शन बी के पास से आप उसे फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद पाँच क्वेश्चन होंगे, पाँच में से कोई तीन करने होते हैं, ठीक है। तो आपको उसमें से फर्स्ट थ्री क्वेश्चन देखने हैं जो आपको अटेम्प्ट करने हैं ड्यूरिंग द एग्ज़ाम, ठीक है। तो क्या है कि जब आप सेक्शन बी से स्टार्ट करोगे, और हाँ एक चीज़ और देखनी है कि जो भी हमारा क्वेश्चन होगा वो मैक्सिमम फिफ्टीन मिनट में एक क्वेश्चन करके चलना है, ना पंद्रह मिनट से कम ना पंद्रह मिनट से ज़्यादा। तो क्या है कि इससे हम लोगों का दो घंटे में सेक्शन बी और सी निपट जाएगा, आधे घंटे में हम लोगों का सेक्शन ए करना है। देन उसके बाद जो आधे घंटे का आपके पास मार्जिन होगा ना, तो उसमें क्या कि टाइम थोड़ा बहुत आगे पीछे फ्लक्चुएट होगा, तो आधे घंटे के पास आपका अच्छा टाइम बचेगा जिसमें आप वो क्वेश्चन भी कर सकते हो जो आपको नहीं आ रहे हैं या उनके बारे में सोच के नहीं में आपको टाइम लगेगा, ठीक है। ये क्या कि आपका मार्जिन टाइम मिल के निकलेगा आपका आधा घंटे का, ठीक है। तो क्या है कि सेक्शन बी से हमें स्टार्ट करना है और मैक्सिमम हम लोगों को दो पेज लिखना है मिनिमम और मैक्सिमम लिखना है तीन पेजेस टेन मार्क्स के क्वेश्चन में। और जो सेक्शन ए के क्वेश्चन है तो वो टू मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं, उनमें क्या करना है कि हाफ एन वो अगर कंडीशन ख़राब है यानी कि कंडीशन ख़राब यानी कि कोई काफ़ी टफ पेपर है या फिर काफ़ी ज़्यादा न्यूमेरिकल पार्ट है, ठीक है, तो इसमें क्या तब एक पेज कर सकते हैं मैक्सिमम, नहीं तो आपको हाफ पेज में भी निपटा देना है सेक्शन ए के क्वेश्चंस, ठीक है। सो क्या कि always start from section B, then उसके बाद आपको सेक्शन सी पे जाना है। सेक्शन सी आपको पहले पढ़ना भी नहीं है, देखना भी नहीं है सेक्शन सी की तरफ।
सिर्फ और सिर्फ सेक्शन बी किया, देन उसके बाद सेक्शन सी, देन उसके बाद फाइनली सेक्शन ए पे आए, ठीक है। सो वही चीज़ अगेन है, मैक्सिमम हम लोग को पंद्रह मिनट लेने हैं टेन मार्क्स के क्वेश्चन के लिए, यानी कि for section B and C question for each question, ठीक है। और जो हमारा सेक्शन ए होता है वो उसमें दस क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, हाफ पेज के रहते हैं, आंसर करना होता है। सो क्या है कि आप कितना भी कर लो, आपको मार्क्स तो मैक्सिमम टू ही मिलने, तो क्या क्या हमें सेक्शन ए में टाइम वेस्ट नहीं करना। सो सेक्शन ए को सबसे लास्ट में करना, सबसे लास्ट में इसलिए करना क्योंकि वो ज़्यादातर केसेस में होता है कि हम बच्चे स्टूडेंट जो होते हैं वो सेक्शन ए को सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। सेक्शन ए को स्टार्ट करने में देखो भाई उसमें टोटल ट्वेंटी क्वेश्चन है। अब ऐसा तो होगा नहीं कि आपने ट्वेंटी के सॉरी टेन क्वेश्चन होंगे ट्वेंटी मार्क्स के, अब ऐसा तो नहीं कि आपको ट्वेंटी में आउट ऑफ ट्वेंटी जो है मिल जाएंगे, कुछ ना कुछ तो गलत भी करोगे, तो उसमें प्रोबेबिलिटी रहती है कि और जो है मिनिमम मिनिमम आपके eighteen to fifteen to eighteen marks मिलेंगे, ठीक है, मैक्सिमम कंडीशन है। अब क्या है कि आप उसमें तब तक एक घंटा अपना वेस्ट कर चुके होगे सेक्शन ए में। अब सेक्शन ए में कुछ गलत किया, उधर फिर सेक्शन बी और सी छोड़ जाता है। अगर आप यही सेक्शन बी या सी में से कोई भी दो क्वेश्चन कर लोगे तो सेक्शन ए के बराबर होते हैं, ठीक है। सो क्या कि हमें सेक्शन ए को हमेशा लास्ट में करना होता है और सबसे पहले B and then C, then उसके बाद है दो से तीन पेज में लिखना है हम लोग को आंसर अपना टेन क्वेश्चन का। और जो हाँ लास्ट पॉइंट जो हमारा try to explain through figures and diagrams, इसमें क्या है कि जैसे कि आपको कोई डायग्राम है, फिगर है, ठीक है, ज़्यादा ज़्यादा बनाने की डायग्राम के थ्रू, चार्ट के थ्रू, फ्लो चार्ट के थ्रू एक्सप्लेन करने की कोशिश करना है, तो इससे क्या होगा कि आपकी कॉपी के जो पेजेस हैं वो ज़्यादा भरेंगे और जो आप एक्सप्लेन करना चाहते हैं, जो आपका क्वेश्चन है वो और अच्छे से प्रॉपरली एक्सप्लेन हो पाएगा, ठीक है। तो ये मेरी थी स्ट्रेटेजी जो मैं मोस्टली अपनाता हूँ एग्ज़ाम्स के में, और मेरे भी एट्टी परसेंट मार्क्स अभी भी मेरे मेंटेन है और मेरी एक बैकलॉग नहीं है। तो मेरी जो स्ट्रेटेजी होती है, मैं फर्स्ट सेमेस्टर से सेम यही स्ट्रेटेजी अपना रहा हूँ, क्योंकि मेरे पीयूटी एग्जाम से मैंने देखा था कि जब भी सेक्शन ए से स्टार्ट करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा टाइम का लॉस होता है और टाइम का हमें काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखना है। और हाँ, वर्स्ट केस की बात से बात भी कर लेते हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि जब हमारा कोई ऐसा सब्जेक्ट होता है कि जिसमें काफ़ी ज़्यादा न्यूमेरिकल होते हैं या थ्योरी होती है, जैसे मैकेनिकल इंजीनियरिंग में भी आप लोग पढ़ेंगे आगे थर्ड ईयर में सोम होता है, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल एक सब्जेक्ट होगा, ठीक है, या फिर आपका एम वन है, एम फोर है, एम थ्री, एम टू है, ये सब क्या होते हैं, काफ़ी टफ सब्जेक्ट होते हैं, ठीक है। सो इनके लिए आपको क्या करना है कि या कोई ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें न्यूमेरिकल थ्योरी सब्जेक्ट है, बट उसमें क्या कि न्यूमेरिकल ज़्यादा आ जाता है, कभी पेपर ख़राब हो जाता है। जैसे लास्ट टाइम हम लोग का थर्मोडायनेमिक्स का पेपर काफ़ी ज़्यादा ख़राब आ गया था, उसमें पंद्रह में से तेरह क्वेश्चन तो सिर्फ न्यूमेरिकल के थे, ठीक है। सब ऐसे केसेस में क्या करना है कि सबसे पहले आपका फोकस होना चाहिए कि अपनी बैक बचाएं। बैक कैसे बचानी है, देन आपको क्या करना है कि पहले सेक्शन बी खोलो, ठीक है। सेक्शन बी में देखना है कि कौन कौन से क्वेश्चन हमें आ रहे हैं परफेक्टली। ऐसा तो होगा नहीं कि आपने कुछ भी ना पढ़ा होगा, ठीक है। सो क्या है कि जैसे ही आप जो भी आपको अच्छे से आ रहे हैं वो क्वेश्चन कर लिए सेक्शन बी से, देन सेम यही सेक्शन सी में कर लेना। फिर उसके बाद जो सबसे वर्स्ट केस होता है सेक्शन ए का, ठीक है। उसमें क्या कि जो दो दो मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं उनको आप एक्सपेंड करके लिखो, एक डेढ़ से दो पेजेस में बना एक्सपेंड करके लिखोगे, ठीक है। तो आपका सेक्शन ए निपट जाएगा इस तरह से। सबसे वर्स्ट केसेस की बात करें जब बहुत गंदा पेपर आए, यानी कि न्यूमेरिकल बेस ज़्यादा हो आपको और आपने थ्योरी पढ़ी हो, तो सबसे पहले आपको बैक बचाने पे फोकस करना है, ठीक है। देन उसके बाद क्या करना है अपने लोगों को कि जो भी आपके सेक्शन बी और सी के जो क्वेश्चंस होते हैं टेन मार्क्स के, तो उनमें क्या होता है कि कुछ में न्यूमेरिकल होता है और कुछ में डेरिवेशन के बेसिस पे होते हैं। तो जो डेरिवेशन के बेसिस पे होते हैं तो उनका सबसे पहले आपको डायग्राम अगर आपने पढ़ लेना है, डायग्राम अगर याद हो तो डायग्राम बना दीजिए, आधा पेज डायग्राम कवर कर लेगा। देन उसके बाद जो कंडीशंस आती हैं, एजम्पशंस होती हैं, चार पांच लाइन के एजम्पशन लिख दीजिए ना, अब ये तो कॉमन एजम्पशन सब में लेके चलिए कॉन्सेप्ट। और उसके बाद कंसिडर होता है, लेट की कंडीशन होती है, ये सब तो आपको नॉर्मली पढ़ी होंगी। ये अगर डेरिवेशन नहीं भी आ रहा तो ये सब कंडीशन आपको याद होती ही हैं, ठीक है। सो क्या डायग्राम बनाया आपने, एजम्पशन लिख दी, कंसिडरेशन लिख दी, और उसके बाद फार्मूला अगर याद है तो आपने फाइनली लगा के फार्मूला कर दिया। अब इससे क्या होगा कि आप अगर पूरी डेरिवेशन छोड़ोगे तो आपके दस मार्क्स जाएंगे, ठीक है। अगर आपकी डेरिवेशन गलत है तो भाई तो भी वो ज़ीरो देगा, और अगर नहीं करोगे तो भी वो ज़ीरो देगा, गलत होगी तो भी ज़ीरो देगा। अगर आप छोड़ ही दोगे तो आपकी प्रोबेबिलिटी जो है पास होने की वो और एकदम ना के बराबर हो जाएंगे, ठीक है। बट क्या कि अगर आप एटलीस्ट उसे अटैम्प्ट करोगे, ट्राई करोगे करने की, तो हाँ ऐसा लगेगा कि आपने कोशिश की, आपको भूल गए थे, आपको ये नहीं याद आ रहा था, तो आपने इसको छोड़ा है, ठीक है। क्या कि मिनिमम दो मार्क्स देगा, कुछ तो देगा, तो क्या है कि दो दो मार्क्स करके ही आप अपनी कम से कम बैक तो बचा सकते हो। इस तरह से ये डेरिवेशन का था, ठीक है। अब न्यूमेरिकल के केसेस में क्या करना है, कभी कभी ऐसा होता है कि सेक्शन सी में ऐसे क्वेश्चन नंबर फोर है, ठीक है, फोर में दो ऑप्शन होते हैं ए एंड बी, और उन दोनों में से कोई एक करना होता है। अब मान लीजिए दोनों ही न्यूमेरिकल है, अब न्यूमेरिकल आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं आ रहा तब क्या करें, तब हमें करना ये है कि जो भी हमें क्वेश्चन में गिवन है वो लिख लेना है, देन उसके बाद डायग्राम बना लेना है, क्या क्या है, हमें क्या फाइंड आउट करना है वो लिख लेना है, फार्मूला याद है तो फार्मूला करके आप फाइनली सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। ऐसा प्रिटेंड कीजिए कि you have you had try to solve but नहीं आ रहा, तो कोई बात नहीं। इससे क्या होगा कि आपने एटलीस्ट ट्राई तो किया, ऐसा तो नहीं कि आपने क्वेश्चन छोड़ ही दिया, ठीक है। बहुत से वो स्टूडेंट क्या करते हैं कि जो फ्रस्ट्रेट होके पेपर छोड़ देते हैं, सोचते हैं अगली बार बैक दे देंगे। तो हमारा फोकस होना चाहिए सबसे पहले how to get thirty marks, यानी कि आपको अपनी बैक बचानी है। देन उसके बाद कोई ऐसा तो होगा नहीं सेमेस्टर में छः सब्जेक्ट होंगे तो छः में से सारे टफ होते हैं, हाँ दो सब्जेक्ट टफ होंगे, बाकी चार थ्योरी पार्ट होते हैं, ठीक है। तो उनमें क्या है कि चार में से एक तो क्रेडिट को नॉन क्रेडिट कोर्स होता है, बाकी के जो तीन सब्जेक्ट होते हैं आप उसमें अपना परसेंटेज मेंटेन कर सकते हैं जो थ्योरी बेस्ड होते हैं। सो इस तरह से हमें अपनी एग्जामिनेशन स्ट्रेटेजी लेके चलना है और अच्छे से eight seventy five to eighty percent marks को अपना मेंटेन करना है।